गुड मॉर्निंग आज स्टार्ट करते हैं अपन Solubility. कंसंट्रेशन टर्म आपको समझ में आ गई होगी। स्टार्ट करते हैं अपन Solubility. Solubility क्या होती है? Solubility के लिए कहते हैं कि अपन सॉल्वेंट के अंदर कितने और सब्सटेंस डिजॉल्व हैं एट पर्टिकुलर टेम्परेचर या प्रेशर के ऊपर जितने भी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिजॉल्व हैं उसको बोलते हैं अपन Solubility, है ना। तो क्या डेफिनेशन लिखेंगे अपन, आप भी साथ का साथ लिखते जाओ भले। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस किसमें लेना है अपने को, ग्राम के अंदर, है ना, dissolved in unit volume. Solvent का वॉल्यूम भी कैसा लेना पड़ेगा अपने, यूनिट ही लेना पड़ेगा, particular of particular solvent to form saturated. के लिए अपन ने पर्टिकुलर सॉल्वेंट लिया। पर्टिकुलर सॉल्वेंट मतलब हर एक सॉल्वेंट के लिए अलग-अलग भी सेचुरेशन हो सकता है, होता ही है, अलग-अलग सेचुरेशन होगा। To form saturated solution, solution कैसा बनना चाहिए, saturated at given temperature and pressure. किसी भी पर्टिकुलर टेम्परेचर और प्रेशर के ऊपर कितना अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिजोल्व हो रहा है सेचुरेशन स्टेज में, यानी कि no more, uh, solute are dissolved in the solvent are called saturation, मतलब सेचुरेशन हो गया कंप्लीट, क्लियर। तो क्या कहा अपन ने, एक बीकर लिया, उसमें अपन ने सॉल्वेंट लिया और ऊपर से क्या डाल दिया अपन ने, सॉल्यूट। तो इसको क्या कर दिया अपन ने, कितनी Solubility होगी तो वो डिपेंड करेगा क्या सॉल्वेंट है क्या है ये। नेक्स्ट बात करते हैं अपन इनकी यूनिट की। तो सॉल्वेंट को अगर आपने लीटर में ले रखा, सॉल्यूट को आपने ग्राम में ले रखा है, तो क्या यूनिट हो गई, ग्राम प्रति लीटर, ग्राम पर लीटर। आप कहो नहीं सर मैं तो ग्राम में नहीं ले आऊँ, मोल में ले आऊँ, मोल में ले आऊँ, मोल पर लीटर। और यहाँ पर अपने को गैस के लिए भी पढ़ना ना, तो जब गैस के लिए बात करेंगे तो यहाँ पर अपन बात करेंगे मोल फ्रैक्शन। किसकी बात करेंगे, मोल फ्रैक्शन, ठीक है, मोल फ्रैक्शन की बात करेंगे यहाँ पर। चलो, कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो Solubility को इफेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन, पहले बात कर लिए अपन ने सॉल्यूट और सॉल्वेंट, इन दोनों की नेचर के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो अपन बोलते हैं इसके ऊपर फैक्टर डिपेंड करेगा nature of solute and solvent. क्या आपने सॉल्यूट ले रखा है, क्या आपने सॉल्वेंट ले रखा है, उसके अकॉर्डिंग अपन इसकी बात करते हैं। तो अपन इसके लिए पढ़ चुके हैं पहले like dissolve like, like dissolve like का फॉर्मूला काम आएगा यहाँ पर। लाइक डिजोल्व लाइक का मतलब सॉल्यूट अगर पोलर है, पोलर सॉल्यूट अगर आपने ले रखा है तो उस कंडीशन में सॉल्वेंट भी कैसा होना चाहिए, सॉल्वेंट। जैसे अगर अपन ने NaCl की बात करें तो पोलर सॉल्वेंट H2O के अंदर डिसॉल्व होगा। अगर अपन बात करेंगे नॉन पोलर, अगर सॉल्यूट है तो उस कंडीशन में सॉल्वेंट भी कैसा होना चाहिए, नॉन पोलर सॉल्वेंट। एग्जाम्पल देखते हैं अपन, जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड को अगर अपन करें तो अपन कहेंगे ये बेंजीन के अंदर आराम से डिजोल्व हो जाएगा, क्योंकि कार्बन टेट्राक्लोराइड भी नॉन पोलर और नो, ये भी क्या हो गया, बेंजीन भी क्या हो गया, नॉन पोलर। तो नॉन पोलर नॉन पोलर में डिजोल्व होगा, पोलर पोलर के अंदर डिजोल्व होगा। तो इस फॉर्मूले क्या कह दिया अपन ने, like dissolve like. Okay, second temperature. अब टेम्परेचर के लिए अपन ने इलेवंथ क्लास में पढ़ रखा है, Solubility वहाँ भी थी अपने, इक्विलिब्रियम में वो अपन ने पढ़ा था, और वहाँ पर एक प्रिंसिपल था ला या ले चातरलिए प्रिंसिपल, ले चैतरलिए प्रिंसिपल। अब ले चैतरलिए प्रिंसिपल क्या है, तो अपन ने क्या कह रखा है, अलग अलग रिएक्शंस के लिए टेम्परेचर की डिपेंडेंस अलग अलग होगी, यानी कि एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक दोनों की कंडीशन में अलग अलग अपने को फैक्टर्स पता लगेंगे। अब एंडोथर्मिक अगर है, एंडोथर्मिक का मतलब उसको टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है। अब टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है, इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो Solubility भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। और एक्सोथर्मिक अगर है तो टेम्परेचर अगर अपन ने बढ़ाया तो पहले से उसके पास एनर्जी ज़्यादा है, वो एनर्जी रिलीज़ कर रहा है, अब उस कंडीशन में Solubility क्या होगी, डिक्रीज होगी। क्लियर, याद रहेगी बात। तो अपन ने टेम्परेचर की बात करी। थर्ड अपन बात करें प्रेशर।
तो सोल्यूट कौन सा है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आपने सोल्यूट, सॉलिड, लिक्विड और गैस तीन तरह के ले रखे, तो सॉलिड और लिक्विड की अगर मैं टेंडेंसी की बात करूँ तो जब कभी भी अपन सॉलिड और लिक्विड को, सॉल्यूट को सॉल्वेंट के अंदर डिजोल्व करेंगे तो अपने को पता है कि उनके जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस में नहीं होते, पास पास ही होते हैं, यानी कि इनकी पहले से ही कंप्रेस्ड हो चुके हैं। तो पहले से अगर जो कंप्रेस्ड हैं यानी कि उनके पार्टिकल्स में बिल्कुल बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, तो उस कंडीशन में ये कि प्रेशर का इफेक्ट कोई होगा नहीं, क्योंकि पार्टिकल्स के पास में आने की जो टेंडेंसी है या अपन प्रोबेबिलिटी की बात करें तो वो बहुत नेग्लिजिबल है, है ही नहीं। जबकि गैस में क्या है, तो अपन कहेंगे गैस में क्या है, पार्टिकल्स दूर दूर हैं, जैसे ही प्रेशर पड़ेगा वो पार्टिकल्स क्या आ सकते हैं, पास पास में आ सकते हैं, यानी कि यहाँ पर क्या है, चांस है किसका, for compression, chances for compression, compress होने का चांस है। इसका मतलब अपने को प्रेशर का इफेक्ट सॉलिड और लिक्विड में तो पड़ना ही नहीं है। क्यों नहीं पड़ना, क्योंकि यहाँ तो नेग्लिजिबल है, है ना, तो बहुत ज़्यादा कोई इफेक्ट यहाँ पर शो होता नहीं है। अब प्रेशर का इफेक्ट गैस के ऊपर क्या होता है, अब गैस के ऊपर क्या इफेक्ट होगा, तो यहाँ से हमारे का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक स्टार्ट होगा जिसको बोलेंगे अपन हेनरी लॉ, और यहाँ से हमारे को न्यूमेरिकल्स भी बनने वाले हैं। तो अपन बा-, नेक्स्ट बात करेंगे हेनरी लॉ।